या क्या ये कमर्शल फिल्म है जब कश्मीरी पंडित यहां से निकल गए उस्वा गवनर राज था जगमोहन साब गवनर थे बीजेपी की हकूमत थी मरकज में मैं तो फिल्म बनाने वालों से सिर्व इतना जानना चाहता हूं क्या ये क्या ये क्या ये कमर्शल फिल्म है अगर ये डॉक्यूमेन्ट्री है तो फिर हम मान के चलेंगे कि इसमें जो आपने दिखाया सही दिखाया है लेकिन फिल्म बनाने वाले भी कहते हैं कि it is based on reality but it is not a documentary उसमें तरह तरह के जूट दिखाए गए हैं बिल्क हसूस उस वक्त की हकूमत के बारे में हकीकत ये है कि जब ये वाकिये हुए जब कश्मीरी पंडित यहां से निकल गए उस वक्त फारुक अब्दुल्ला वजीरियाला नहीं था उस वक्त गवणर राज था जगमोहन साब गवणर थे वीपी सिंग साब की हकूमत थी और वीपी सिंग की हकूमत के पीछे कौन खड़ा था बीजेपी बीजेपी की हकूमत थी मरकज में जब कश्मीरी पंडित यहां से चले गए तो यह क्यों नहीं दिखाते हो आप पिक्चर में फारूक अब्दुल्ला को तो आप दिखाते हो लेकिन वीपी सिंग के पीछे बीजेपी को क्यों नहीं दिखाते हो वीपी सिंग की हकूमत थी उस वाग जब निकले तो अब यह सचाई के साथ इस तरह खिलवाड करना यह अच्छी बात नहीं है और आपने सही कहा यहां सिर्फ एक कौम ने कुर्बानिया नहीं दी अगर कश्मीरी पंडित मरे हैं हमें उसका बेहत अफसोस है नहीं होना चाहिए था लेकिन क्या कश्मीरी मुसल्मान नहीं मरे क्या कश्मीरी सर्दार नहीं मरे अगर यहां लोग घर से निकल गए बे घर हुए तो उसमें सब मध़भ के लोग शामिल है मुसल्मानों ने भी अपनी मकाने छोड़के कश्मीर छोड़के कुछ तो अभी तक वापस नहीं आए हमारे सिख भाई बहन वह वी चल चोड़के गए हमारे कश्मीरी पंडित भाई बहन भी चोड़के गए हमें असबात का अफसोस है और हम कहते हैं आप माहौल ऐसा बनना चाहिए कि यह वापस आए लेकिन मुझे नहीं लगता है कि वह ज इस शेरी कश्मीर के सिपाई हैं वरकर हैं जिन्नोंने हमें ये नारा दिया शेरी कश्मीर का क्या इरशाद हिंदू-मुस्लिम सिक टिहाद हम उस बात पर कायम है और उस जम्मू कश्मीर को हम दुबारा कायम देखना चाहते हैं देखिए 1987 से लगातार मिलिटेंसी चल रही थी उस वक्त जब इलेक्शन हुए थे तो फारुम दूल्ला ही चीफ मिलिस्टर थे लेकिन बाद में जब हालात बिगड़े तो उन्होंने अस्तीफा देकर चोड़कर वहां पर अस्तीफा देकर के चले गए और देश से बाहर चले गए। तो कुलम बाकर के मुझी ये कहना है इनी लोग तो की दूरान हुई इसार होई है उसी के कारण से नहीं कि ये इलेक्शन ठीक नहीं है, कुछ लोगों को इनों ने जवर्दस्ती जिताया, इस परकार के ये लोग थे, तो आज जहां तक कश्मीर फायल्स की बात है, मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, क्या, लासा कॉल को नहीं मारा गया, नीरकंट गंजु को नहीं मारा गया, टीका में हलात नहीं बिगड़े थे, इन्हीं की जो सरकारें थी, उसी दुरान हलात बिगड़े थे, तो सच कुछ सच कहने की हिम्मत होनी चाहिए, जो इनमें नहीं है, और अब उसको चपाने की कोशिश की जा रही है, इन्होंने पूरी कोशिश की बाली वुड के माद्यम से, दूसरे माद्यम से इस फिल्म को फेल करने की, लेकिन वो होना सकी हिंदोस्तान के लोग सच जानना चाहते हैं, और उस फिल्म के माद्यम से उस तरास्दी का सच उनके सामने आया है.